प्रणिपात, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Decoding Indian Culture and Mythology पे। इसके पहले एपिसोड में हमने बात की एक ऐसे राजा की जो अपने पुत्र को शिक्षा देना चाहते थे, लेकिन उनकी कोई भी कोशिश कामयाब नहीं हो रही थी। लेकिन तभी हम ये देखते हैं कि उस कहानी में कथा सुनने और सुनाने की प्रथा के माध्यम से ही उनके ऐसे पुत्र को सारी शिक्षा बहुत ही सरलता से प्रदान कर दी गई, जिसे किसी भी प्रकार से शिक्षा देने की किसी भी गुरु या किसी भी प्रकांड पंडित या विद्वान की कोशिश सफल नहीं हो पा रही थी। तब विष्णु शर्मा के किरदार ने एक ऐसा काम कर दिखाया जो असंभव सा था, और वो भी सिर्फ कहानी सुनने और कहने की प्रथा का उपयोग करते हुए। तो पिछले एपिसोड में हमने कहानी सुनने और सुनाने की इसी प्रथा की विशेषता की बात की और इसकी एक कहानी भी सुनी। और अपने आज के इस लेटेस्ट एपिसोड में हम आपसे बात करने जा रहे हैं महादेव और माता पार्वती की, या फिर ये कहें कि इनके Ardhnarishwar रूप की। जी हाँ, ये तो हम सब जानते हैं कि महादेव और माँ पार्वती Ardhnarishwar रूप में भी सामने आते हैं, जहाँ वे दोनों अलग-अलग नहीं पूजे जाते, अपितु उनका आकार एक ही हो जाता है। वो दोनों एक ही Ardhnarishwar रूप में सामने आते हैं, जहाँ उनका आधा अंग पुरुष का होता है और आधा अंग स्त्री का होता है। और तभी हमारी संस्कृति में विवाह के बंधन को इतना ज़्यादा महत्व भी दिया गया है और हमारे यहाँ पति पत्नी के जोड़े को इतना ज़्यादा महत्व दिया जाता है। पत्नी को पति की अर्धांगिनी कहा जाता है, यानी कि पति का आधा अंग। तो ये जो विश्वास है, ये जो मत है कि पति पत्नी एक दूसरे के पूरक होते हैं और पत्नी पति का आधा अंग होती है, विवाह के पश्चात विवाहित जोड़ा हर धार्मिक अनुष्ठान, हर पूजा पाठ के लिए एक दूसरे के साथ ही बैठता है। पति पत्नी के बिना कोई भी पूजा संपन्न नहीं हो सकती। उसमें एक जोड़े के रूप में उन दोनों का साथ रहना बहुत ही आवश्यक माना जाता है हमारे भारतीय संस्कृति से जुड़े रीति रिवाजों में। तो इसका ये जो विश्वास है, इसका ये जो मत है, ये कहाँ से आता है? ये माता पार्वती और महादेव से ही आता है, जो Ardhnarishwar के रूप में हमारे सामने प्रकट होते हैं। और उनके Ardhnarishwar रूप से ही हमारी ये जो संकल्पना है, कि पति पत्नी एक दूसरे के पूरक होते हैं, इस संकल्पना का आधार Ardhnarishwar रूप से ही आता है। और आज ये हमारी एक ऐसी सच्चाई है जिसे हम अपने एक सामाजिक रूप से भी, सामाजिक व्यवस्था में भी स्वीकार करते हैं। तो Ardhnarishwar का ये जो रूप है, ये केवल पति पत्नी के रिश्ते को समझाने के लिए ही उपयोग में नहीं लाया जाता, अपितु ये जो है एक आधार है इस बात का भी कि महादेव जो हैं, यानी कि शिवजी जो हैं, वो अपनी शक्ति अपनी पत्नी के बिना शव हैं। कहते हैं ना कि शिव शक्ति के बिना शव हैं। तो शक्ति जो है, यानी कि देवी जो है, माता पार्वती, जो देवी आदि शक्ति का ही एक रूप है, तो वो माता पार्वती के रूप में आती हैं शिवजी से विवाह करने, उनसे संबंध बनाने पति पत्नी का। तो उस संबंध के बाद हम ये समझ पाते हैं कि जो शिवजी हैं उनका अस्तित्व अधूरा है माता पार्वती के बिना, अपनी पत्नी के बिना। और इस जोड़े को हम ना केवल पति पत्नी के रिश्ते का आधार मानते हैं, अपितु सच्चा प्रेम क्या होता है और सच्चा प्रेम जन्मों जन्मों तक बना रहता है, इसका आधार भी हमें इस जोड़े की कहानी से समझ में आता है। तो यहाँ पे एक विशेष कथा आज हमारी जो है वो Ardhnarishwar से ही जुड़ी हुई है, जो Ardhnarishwar के इस स्वरूप के महत्व को हमें बहुत अच्छे से समझाती है और इसका हमारी संस्कृति में भी कितना ज़्यादा विशेष महत्व है, ये हम इस कथा से बखूबी समझ पाते हैं। तो शुरू करते हैं हम अपने आज के इस एपिसोड की ये विशेष कथा जो जुड़ी हुई है देवी पार्वती और महादेव से, अर्थात उनके Ardhnarishwar रूप से। तो होता ये है कि जब शिव का शक्ति से विवाह होता है दूसरी बार, यानी कि इससे पहले तो आप ये जानते ही होंगे कि जो आदि शक्ति हैं वो शिवजी से विवाह करना चाहती थी, तो इसके लिए सबसे पहले उन्होंने देवी सती के रूप में जन्म लिया था, लेकिन तब उनका रिश्ता पूरा हो नहीं पाया था क्योंकि उन्होंने आत्मदाह कर लिया था अपने ही पिताजी के यज्ञ में, जहाँ उन्होंने उनके पति को ना बुला के उनका अनादर किया था। तत्पश्चात फिर उनका पुनर्जन्म होता है देवी पार्वती के रूप में, जिसे हम पर्वत की पुत्री के रूप में जानते हैं, और फिर उनका मिलन होता है महादेव से और दोबारा से उनका विवाह होता है। और इस जन्म में जो उनका विवाह होता है महादेव से, तो ये रिश्ता फिर हमेशा के लिए बंध जाता है और ये रिश्ता फिर कभी टूटता नहीं है और देवी फिर सदा सदा के लिए महादेव के साथ कैलाश पर्वत पे निवास करती हैं। तो ऐसा कुछ यहाँ पे घटित होता है जो Ardhnarishwar के इस रूप की महिमा को हमें समझाता है, इसके महत्व को हमें समझाता है। और ये भी कि देवी के बिना हम कभी भी महादेव की पूजा अर्चना या आराधना नहीं कर सकते। हमें देवी की भी पूजा उनके साथ ही करनी होती है। इसका एक अत्यंत ही विशेष महत्व है। तो आज की कहानी इसी इसी विशेष महत्व को हमारे सामने लाती है। तो जब देवी पार्वती से महादेव का विवाह संपन्न हो गया था और तत्पश्चात वे दोनों कैलाश पर्वत पे आ गए थे, तो उनके विवाह को कुछ ही समय बीता था कि महादेव के एक बहुत ही बड़े भक्त के रूप में जाने जाते थे ऋषि भृंगी। ऋषि भृंगी महादेव के अनन्य भक्त थे और वो अपनी महादेव की इस गहरी भक्ति के लिए, महादेव में अपनी गहरी आस्था, गहरे विश्वास के लिए पूरे विश्व में जाने जाते थे और वो बहुत ही बड़े ऋषि भी थे, तपस्वी थे और महादेव के बहुत बड़े भक्त थे। पूरी दुनिया जानती थी कि वो महादेव के कितने बड़े भक्त हैं और एक भक्त की महिमा जो होती है वो पूरी दुनिया ऋषि भृंगी के नाम से जानती थी। तो ऐसे में उनके विवाह के कुछ ही समय पश्चात जब वे कैलाश पर्वत पे आ जाते हैं, यानी कि महादेव और माता पार्वती, तो एक दिन आगमन होता है ऋषि भृंगी का कैलाश पर्वत पे और वो महादेव के दर्शन प्राप्त करना चाहते हैं। तत्पश्चात अपने प्रिय भक्त को महादेव स्वयं दर्शन भी देते हैं, लेकिन वो ये देखते हैं कि इस समय महादेव अकेले नहीं हैं। अब उनके साथ एक नियमित रूप से देवी का भी निवास है और हर आवश्यक कार्य में, विधि विधान सभी में अब देवी भी बराबर से महादेव के साथ शामिल होती हैं। तो ऐसे में वो ये देखते हैं कि अब कैलाश पर्वत पे भी देवी का निवास हो चुका है और महादेव के साथ साथ उन्हें अब देवी के दर्शन भी प्राप्त हो रहे हैं। लेकिन यहाँ पे ऋषि भृंगी की एक और इच्छा भी थी, वो केवल महादेव की परिक्रमा करना चाहते थे। वो महादेव के रूप में, पुरुष रूप में ईश्वर की पूजा अर्चना आराधना करते थे। ऋषि भृंगी के लिए ईश्वर का एक ही रूप था, पुरुष रूप, जो महादेव के नाम से जाना जाता था। तो उनका ये मानना था कि मैं केवल महादेव का भक्त हूँ और ईश्वर के पुरुष रूप की ही पूजा अर्चना आराधना करता हूँ और इसीलिए कदाचित मैं ब्रह्मचर्य का भी पालन करता हूँ, मैंने विवाह भी नहीं किया और विवाह के इस बंधन को मैं मान्यता भी नहीं देता। मेरे लिए तो बस महादेव ही मेरे सब कुछ हैं। ईश्वर का पुरुष रूप जो महादेव के रूप में सामने आता है वही मेरे लिए संपूर्ण है और वही मेरे लिए एक सबसे बड़ा सत्य है इस संसार का।
तो यहाँ पे जब उन्होंने ये इच्छा ज़ाहिर की कि मैं केवल और केवल अपने प्रभु महादेव की परिक्रमा करना चाहता हूँ, तो महादेव ने उन्हें याद दिलाया कि भक्त, अब मैं अकेला नहीं रहा, अब देवी मेरे साथ आ चुकी हैं और ये एक ऐसी सच्चाई है जिसे हम झुटला नहीं सकते। तो अब देवी जो हैं वो मेरी अर्धांगिनी है, अर्धांगिनी यानी कि पति के शरीर का आधा अंग। तो अब तुम देवी के बिना ना तो मेरी पूजा कर सकते हो और ना ही मेरी परिक्रमा। तुम्हें हर हाल में देवी को भी मेरे साथ पूजा अर्चना के लिए या फिर किसी भी ऐसे धार्मिक अनुष्ठान के लिए, यहाँ तक कि इस परिक्रमा के लिए भी शामिल करना होगा। तो देवी के बिना, जैसे कि हम जानते हैं कि शिव शव हैं शक्ति के बिना, तो वही बात महादेव भी अपने भक्त को समझाने की कोशिश करते हैं कि देवी के बिना मेरा अस्तित्व अधूरा है और ऐसे में तुम जिस महादेव को पूर्ण समझ रहे हो, पूर्ण पुरुष पूर्ण पुरुष रूप में उन्हें तुम ईश्वर मान रहे हो, वो अब सत्य नहीं रह गया। अब देवी भी मेरे साथ जुड़ चुकी हैं और अब हम दोनों मिल के एक अस्तित्व बनाते हैं ईश्वर का, जिसकी ये संसार पूजा अर्चना और आराधना करता है। तो अब मेरा पूर्ण रूप जो है वो देवी के साथ ही सामने आता है, देवी के साथ ही माना जाता है। लेकिन इस सत्य को ऋषि भृंगी जो है वो मानने को तैयार ही नहीं थे, वो इस पे यकीन ही नहीं करना चाहते थे। उनके लिए अभी भी उनके प्रभु ही उनका सब कुछ थे और वो इस बात पे अड़ गए कि मैं तो केवल अपने प्रभु की ही परिक्रमा करूँगा और मुझे इसके लिए देवी को नमन करने की या उनकी पूजा अर्चना करने की या इस परिक्रमा में उन्हें शामिल करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। तो यहाँ पे जब उन्होंने महादेव की परिक्रमा शुरू की तो देवी महादेव की जांघ पे यानी कि उनकी जंघा पे बैठ जाती हैं और ये सुनिश्चित करती हैं कि वो केवल महादेव की परिक्रमा ना कर पाएं, क्योंकि अब महादेव का वजूद देवी के बिना अधूरा है। ये सच महादेव और Devi Parvati दोनों ही अपने तरीके से ऋषि भृंगी को समझाना चाहते थे और बस शुरू हो गया ये एक ऐसा समझाने का सिलसिला जो एक बहुत ही अजीब तरीके से ख़त्म होता है। तो होता ये है कि जब ऋषि भृंगी उनकी परिक्रमा करना शुरू करते हैं तो देवी महादेव की जंघा पे विराजमान हो जाती हैं, ये सुनिश्चित करने के लिए कि वो केवल महादेव की परिक्रमा ना कर पाएं। तो यहाँ पे ऋषि भृंगी जो हैं वो भी एक भौरे का रूप ले लेते हैं, एक भंवरे का रूप ले लेते हैं और एक भौरे के रूप में देवी और महादेव के बीच में से गुजर के महादेव की परिक्रमा पूरी करना चाहते हैं।
तो फिर यहाँ पे देवी यानी कि Devi Parvati और Mahadev एक बार फिर से एक नई योजना के साथ सामने आते हैं। वो अपने शरीर को मिला लेते हैं और बन जाते हैं एक ऐसा Ardhnarishwar रूप जो आज तक हम सबके बीच पूजनीय है। अब उस Ardhnarishwar रूप में ऋषि भृंगी के लिए बहुत ही मुश्किल हो रहा था कि वो केवल Mahadev की परिक्रमा कर पाएं। तो उन्होंने एक छोटी सी चींटी का रूप धारण कर लिया जो उनके मध्य से निकलने का प्रयास कर रही थी। लेकिन अब जब उनके शरीर ही आपस में मिल चुके थे और वो एक स्वरूप Ardhnarishwar बन गए थे जिसमें कोई भेद और अंतर रह ही नहीं गया था, तो ये ऋषि भृंगी के लिए एक असंभव सा कार्य हो गया था और वो चाह के भी Mahadev और देवी को अलग नहीं कर पा रहे थे। तो यहाँ पे वो अपनी कोशिशों में हार मानने लगते हैं। उन्हें समझ आ जाता है कि उनके इन प्रयत्नों का कोई भी लाभ नहीं होने वाला है। वो Mahadev की अकेले में प्रदक्षिणा या परिक्रमा नहीं कर पाएंगे, उन्हें देवी को उनके साथ स्वीकार करना ही होगा। लेकिन वो इस कोशिश में मिली हार को सामाजिक रूप से या फिर ये कहें कि पूर्ण रूप से व्यक्त करने को तैयार नहीं थे। अब जो सच है उसे मान भी लेना चाहिए, लेकिन इस सच को वो पूर्ण रूप से स्वीकार करने को अब भी राजी नहीं हुए थे, क्योंकि कहीं ना कहीं उन्हें वो समझ अब तक नहीं आई थी जो देवी और Mahadev स्वयं उन्हें देना चाहते थे। तत्पश्चात देवी क्रुद्ध हो जाती हैं, यानी कि Devi Parvati. अब जब उन्हें क्रोध आता है तो वो ऋषि भृंगी को उनके इस कृत्य के लिए, उनकी इस भूल और नासमझी के लिए एक घोर श्राप दे देती हैं। तो यहाँ पे हमें ये भी पता चलता है कि एक संतान जब इस संसार में आती है तो उसे कुछ अंग अपने पिता से प्राप्त होते हैं और कुछ अंग अपनी माता से प्राप्त होते हैं, और ऐसे ही उस संसार में, ऐसे ही इस संसार में उस संतान का पूर्ण रूप से आगमन होता है। तो यहाँ पे जो अंग एक संतान को अपनी माँ से मिलते हैं वो उसके रक्त और मांस मज्जा के रूप में सामने आते हैं। जो हमारी शरीर में रक्त बहता है, जो हमारे शरीर का मांस होता है, जो हमारे शरीर की त्वचा होती है, ये दोनों ही चीज़ें एक संतान को अपनी माँ से प्राप्त होती हैं। अब यहाँ पे देवी के मुताबिक ऋषि भृंगी ने स्त्री जाति का या फिर ये कहें कि प्रकृति का घोर अपमान किया था। तो देवी ने भी उन्हें घोर श्राप देते हुए ये कहा कि जो अंग एक संतान को अपनी माता से प्राप्त होता है, यानी कि रक्त, मांस, मज्जा, यानी कि रक्त और त्वचा, वो अंग अब तुम्हारे शरीर से चले जाएंगे। तुम रक्त और त्वचा से विहीन हो जाओगे और तुम्हारा अस्तित्व अब उस अंगों के बिना अधूरा रह जाएगा जो स्त्री से एक संतान को प्राप्त होते हैं। तो अब स्त्री से मिलने वाली जो त्वचा है और रक्त है, तुम उनसे विहीन हो जाओ और केवल जो धमनियाँ होती हैं, धमनियाँ होती हैं और जो हड्डियों का एक ढांचा होता है मात्र, बस अब तुम उन्हीं के साथ रह जाओगे, क्योंकि ये एक संतान को पिता से प्राप्त होते हैं। तो तुम भी पिता से प्राप्त होने वाले धमनियों और हड्डियों के ढांचे के साथ रह जाओगे और माता से मिलने वाले रक्त और त्वचा से विहीन हो जाओगे। तत्पश्चात क्षण भर में ही वो रक्त और त्वचा से विहीन हड्डियों का ढांचा रह जाते हैं। कुछ इस प्रकार से उनकी हालत हो जाती है, उनकी दशा हो जाती है कि अब वो अपने दो पैरों पे भी ठीक से खड़े नहीं हो पाते। और उनकी फिर ये दयनीय स्थिति देखने के बाद महादेव को अपने भक्त पे दया आ जाती है और वो उन्हें आशीर्वाद देते हैं एक तीसरे पैर का, जो एक हड्डी के ढांचे के रूप में ही उन्हें मिलता है, जिस पे वो दोबारा से कम से कम अपने आप खड़े हो पाते हैं और अपने पैरों पे खड़े होके वो अपने आप को संभाल पाते हैं। लेकिन अब देवी के श्राप को ना ही भंग किया जा सकता है और ना ही टाला जा सकता है। बस महादेव ने थोड़ी सी सहायता उन्हें कर दी तीसरा पैर देके। तो यहाँ पे फिर ऋषि भृंगी को अपनी गलती, अपनी भूल का एहसास हो जाता है और वो इसके लिए देवी से हृदय से क्षमा मांगते हैं और इस बात को पूर्ण रूप से, सामाजिक रूप से वाकई में स्वीकार भी कर लेते हैं कि मुझे अपनी गलती, मुझे अपनी भूल, मुझे अपनी नासमझी का एहसास है और मुझे मेरे अपराध के लिए आप क्षमा कर दीजिए माता, और जो कोई भी मुझसे भूल या त्रुटि हुई है उसके लिए मुझे क्षमादान प्रदान करें। परंतु अब श्राप तो श्राप ही है और उसका फल तो उन्हें भोगना ही पड़ेगा। लेकिन हाँ, यहाँ पे देवी का क्रोध कुछ शांत ज़रूर हो जाता है और आखिर वो हैं तो देवी, यानी कि जगत की माता, तो वो फिर जगत माता होने के नाते ऋषि भृंगी को क्षमा भी प्रदान कर देती हैं। लेकिन उन्हें इस बात की सीख भी देती हैं कि संसार में पुरुष और प्रकृति अर्थात पुरुष एवं स्त्री एक दूसरे के पूरक हैं और इस संसार में अगर इस संसार को आप एक गाड़ी जैसे समझ लें तो इस गाड़ी के दो पहिए हैं, एक पहिया अगर पुरुष है तो एक पहिया स्त्री है और इन दोनों के योग से, इन दोनों के सहयोग से ही ये संसार बनता भी है और आगे भी बढ़ता है और इस संसार का वजूद भी कायम रहता है। तो ये शिक्षा फिर उन्हें देवी से प्राप्त होती है, जिससे वो पूर्ण रूप से स्वीकार करके अपनी भूल को सुधारने का प्रण भी करते हैं और अपनी भूल को मान भी जाते हैं। तो यहाँ पे हम ये देखते हैं कि देवी और महादेव के अस्तित्व को अब हम कभी भी अलग नहीं कर सकते Ardhnarishwar के रूप में, और सदैव ही अब एक उनको जोड़े के रूप में पूजा जाता है। और यहाँ पे हम आपको एक विशेष प्रथा का बोध कराना चाहते हैं, एक विशेष प्रथा का उल्लेख करना चाहते हैं कि जब भी हम कभी मंदिर में जाते हैं और शिवलिंग की परिक्रमा करने का प्रयास करते हैं, यानी कि शिवलिंग की परिक्रमा करते हैं, तो यहाँ पे एक चक्कर लगाने के बाद, एक सीधा चक्कर लगाने के बाद भक्त जो होते हैं वो उसी शिवलिंग का उल्टा चक्कर भी लगाते हैं। जी हाँ, ये भी एक प्रथा है जिसका हम शिवलिंग की पूजा अर्चना के दौरान पालन करते हैं। तो ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि शिवलिंग में जो नीचे का भाग होता है, जिसके ऊपर वो शिवलिंग स्थापित होता है, वो असल में देवी का भाग होता है और देवी अपने अंदर शिवलिंग को समाहित करके उसे पूर्णता प्रदान करती हैं, जो आज हम पूजते हैं, जिसे आज हम मानते हैं। तो उसकी प्रदक्षिणा हम एक बार सीधे से कर सकते हैं, यानी कि सीधी बार उसका चक्कर लगाते हुए, लेकिन सीधे-सीधे जब हम एक बार उसका चक्कर लगा लेते हैं तो हमें उसका एक उल्टा चक्कर भी लगाना पड़ता है। वो इसलिए कि शिवलिंग में जो देवी का भाग होता है, जिसमें वो शिवलिंग समाहित होता है, उसका एक त्रिकोण सा ढांचा निकला रहता है और वो जो है वो शिवलिंग को पूर्ण नहीं होने देता, यानी कि शिवलिंग की हमारी परिक्रमा को पूर्ण नहीं होने देता। तो उसके लिए हमें ये सुनिश्चित करना होता है कि एक बार हम जब शिवलिंग शिवलिंग की परिक्रमा करते हैं तो दूसरी बार हमें उसी शिवलिंग की उल्टी परिक्रमा करनी पड़ती है। तत्पश्चात हमारा जो परिक्रमा करने का ये क्रम होता है ये पूर्ण रूप से समाप्त हो पाता है। तभी हम अपनी जो पूजा अर्चना है और परिक्रमा है वो सही मायनों में ख़त्म कर पाते हैं, समाप्त कर पाते हैं। तो यहाँ से ही ये प्रथा शुरू होती है Ardhnarishwar की, शिवलिंग के स्थापना की और शिवलिंग के इस रूप में हमारे सामने आने की, और उस प्रथा की भी जिसमें हम शिवलिंग का एक सीधा चक्कर लगाने के बाद एक उल्टा चक्कर लगा के उसकी परिक्रमा को पूर्ण करते हैं। तो इसी के साथ आज हमारी ये विशेष कथा यहीं पे समाप्त होती है, जिसमें हमने आपको Ardhnarishwar के महत्व को समझाया, संसार में पुरुष और स्त्री के साथ आने का क्या महत्व होता है उसे हमने जानने समझने की कोशिश की, ऋषि भृंगी को देवी के श्राप से क्या सीख मिलती है वो हमने आपको बताया, और शिवलिंग की परिक्रमा से जुड़ा ये जो तरीका है जिसमें हम एक बार सीधा चक्कर लगाते हैं पर दूसरी बार हम उल्टा चक्कर लगाते हैं, इसके पीछे की भी एक वजह जो है वो देवी से जुड़ी हुई है, जिसके बिना ये परिक्रमा अधूरी है, वो आज हमने समझने की कोशिश की। और इसी के साथ हमारी आज की ये विशेष कथा, ये कहानी यहीं पे समाप्त होती है और हम आपसे वादा करते हैं कि हमारी और आपकी मुलाकात होगी बहुत जल्द हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, good bye, tata.